उमेश पाल की हत्या और उसके बाद अतीक के लड़के का एनकाउंटर और उसके बाद अतीक और अशरफ की हत्या, ये सब घटनाएँ अगर नहीं घटी होती तब उत्तर प्रदेश के स्थानीय निकायों का चुनाव शायद नाली, सड़क, खड़ंजा, पानी, इस पार्क, ये जो स्थानीय निकाय के मूल काम होते हैं उन पर टिकता जाकर। लेकिन ये जो एक बड़ा और विचित्र घटनाक्रम घटा, उसने उत्तर प्रदेश की राजनीति का पूरा नैरेटिव ही चेंज कर दिया, उसका पूरा परिदृश्य ही बदल दिया। और उत्तर प्रदेश ही क्यों, बहुत दूर तक इसकी गूंज गई है। आज आ, अलविदा की नमाज थी और पटना से खबर आई कि एक मस्जिद के बाहर नमाज के बाद अतीक को शहीद बताने वाले नारे लगे, धुआंधार लगे और योगी मोदी मुर्दाबाद ये नारा भी लगा। अब जब ये नारा लगेगा कि अतीक शहीद आजम अतीक और योगी मोदी मुर्दाबाद, तो स्वाभाविक है कि राजनीतिक परिदृश्य बदलेगा और सबसे निर्णायक मुद्दा हो जाएगा यही। ओवैसी से लेके समाजवादी पार्टी, बसपा, कांग्रेस सब इसी मुद्दे के इर्द गिर्द अपनी अपनी प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। नारा भी लग रहा है योगी मोदी मुर्दाबाद, तो स्वाभाविक है कि निकाय का चुनाव उसका केंद्रीय बिंदु यही घटना होगी। और दो दिन पहले yogiadityanath ने भी कहा कि हम कानून व्यवस्था और विकास, इन दो मुद्दों पर चुनाव लड़ेंगे। विकास परमानेंट फ्रेज होता है एक, उसको अगर उस ढंग से ले लें तो मूल बात निकल कर आई कि योगी की पार्टी भी ये चुनाव कानून व्यवस्था के मुद्दे पर ही लड़ने जा रही है। इसी पर दो दो हाथ होंगे, यहीं से तय होगा कि जनता का विश्वास किसके साथ। कानून व्यवस्था पर, अपराध पर योगी की जो रीति है, नीति है, नियत है, उस पर ये एक तरह का रेफरेंडम होगा, जनादेश होगा, विश्वास मत होगा। और विपक्ष ने इस दौरान जो आरोप लगाए हैं या अतीक को शहीद बताने वाले जो नारे हैं, उन पर भी विश्वास मत होगा। लगभग चार करोड़ तीस लाख मतदाता उन, उस नारे पर भी अपना मत व्यक्त करेंगे स्थानीय निकाय के चुनाव में कि अतीक शहीद कैसे हो गया और योगी मोदी मुर्दाबाद। सीधा विभाजन है, सीधी रेखा खिंची है, उसी से तय हो जाएगा। पाले साफ हैं, दोनों तरफ की सेनाएँ साफ दिख रही हैं, व्यूह रचना बन चुकी है, समरांगण तैयार है युद्ध के लिए। उसी में बीच बीच में कभी गुड्डू मुस्लिम, कभी शाइस्ता, तो कभी मुख्तार और, और अफजाल अंसारी पर 29 तारीख को कोर्ट का फैसला, कभी मुख्तार की बेगम आफसा, इन सब के जो घटनाक्रम रहेंगे वो भी उसमें अपनी भूमिका निभाते रहेंगे। लेकिन तय ये मानिए कि अतीक के प्रसंग ने उत्तर प्रदेश की राजनीति में दो हिस्से, दो वर्ग पैदा कर दिए। एक वह वर्ग जो कह रहा है नहीं, अतीक जैसे अपराधियों के, के साथ आ, कहीं किसी तरह की सीधी या परोक्ष हमदर्दी नहीं हो सकती, वो अपराधी था, अपराधी है और अपराधी के ही तौर पर याद किया जाए। एक दूसरा वर्ग ये है जो मानता है कि अतीक को कानून के हवाले रखना चाहिए था, कानून में स्वाभाविक है 44 साल से थे ही कानून के हवाले, तो जेल में आनंद था ही, और वो सीधे नहीं अगर अतीक की पैरवी कर पा रहे हैं तो वो ये कहते हैं कि कानून व्यवस्था, कानून, संविधान, लोकतंत्र, भाईचारा, इसको नुकसान पहुंचाया गया है। जब वो ये बोलते हैं कि लोकतंत्र को नुकसान पहुंचाया, संविधान को, तो मानकर चलिए वो ये कहना यही चाह रहे हैं कि अतीक को नुकसान क्यों पहुंचाया। दो हिस्सों में विभाजन हो गया, राजनीति उसी बिंदु पर आकर टिक गई। ये अतीक कांड और इससे उपजे सवाल कर्नाटक में मुद्दा बन गए। बताइए कहाँ इलाहाबाद, कहाँ कर्नाटक। ये अतीक कांड और इससे उपजे सवाल पटना में मुद्दा बन गए, वहां नारा लग रहा अतीक को शहीद बताते हुए और योगी मोदी मुर्दाबाद। तो उत्तर प्रदेश में तो घटना घटी है तो स्वाभाविक है ये मुद्दा रहेगा और इसी मुद्दे पर रेफरेंडम हो जाएगा स्थानीय निकाय का चुनाव। मैं सोच ही रहा था कि आज नहीं तो कल और कल नहीं तो परसों नारा लगेगा जरूर। आज लग गया पटना में।
अलविदा की नमाज के बाद सड़क पर ये नारा गूंज गया कि अतीक शहीद है और योगी और मोदी मुर्दाबाद। तो जब पटना में नारा लग रहा है, कर्नाटक में इमरान प्रतापगढ़ी के जरिए अतीक मुद्दा बन गए हैं, तो उत्तर प्रदेश में जो चुनाव होने जा रहा है, क्या हम इसको माफियाओं पर योगी की रीति नीति और नियत पर रेफरेंडम माने, जनादेश माने? क्योंकि विपक्ष ने भी उसी पर लाइन खींची है, वो भी कोई और मुद्दा नहीं उठा रहे उत्तर प्रदेश में। मुख्य मुद्दा उनका भी वही है और सरकार और भाजपा का भी वही है। क्या हम माने कि ये इस पर जनादेश होगा, विश्वास मत होगा जनता का? क्या निकाय चुनाव इस अतीक एंड कंपनी के मसले पर रेफरेंडम माने हम? एक तरफ भाजपा है, दूसरी तरफ कांग्रेस, सपा बसपा है, उनका रुख अलग है, इनका रुख अलग है, क्या उस पर जनादेश माने?
बिल्कुल।
इतनी सी बात है, बाकी कहानी तो जनता जान ही रही है एक महीने से।
बिल्कुल यह बिल्कुल अमिताभ जी, इसका कहीं ना कहीं जनादेश जो होगा, जो भी निकाय चुनाव होने वाला है, इसका इसका असर दिखेगा।
इतनी सी बात है जी जी जी
एक वर्ग बिल्कुल बट गया है कि नहीं मुझे न्याय व्यवस्था पे करना है, और दूसरा वर्ग बढ़ चुका है कि दूसरे खेमे में खड़ा है।
ठीक जी ठीक ठीक है संजय राणा, ठीक ठीक है ठीक है। हिपोक्रेसी सबके सर चढ़ के बोलती है, लेकिन मेरे मेरे ग्रह गोचर ऐसे है जन्मपत्री में कि मेरी सबसे ज़्यादा मुठभेड़ ही हिपोक्रेसी से होती है। आ, इस बात का कोई मतलब नहीं कि धर्म के क्या बोलते हैं, आतंकवाद का धर्म नहीं होता, अपराधी का मजहब नहीं होता, ये सब कहानियां हैं, इनका कोई अर्थ प्रैक्टिकल उसमें है नहीं। ठीक, आतंकी का भी धर्म है, आतंकवाद का भी धर्म है, इसका भी जाति है, उसकी भी जाति, सारी राजनीति इसी पे हो रही है। ने पटना में नारा क्यों लग रहा? ओबीसी का कुछ चिल्ला रहे कि मुसलमान थे इसलिए मार दिया। और मुझे ये सवाल क्यों पूछना पड़ रहा है कि पश्चिम अरे पश्चिमी उत्तर प्रदेश बिजनौर में आदित्य राणा मारा गया, वो भी बदमाश था, ढाई लाख का इनामी था, छोटा मोटा नहीं था, बड़े साइज का था, किसी ने नोटिस ही नहीं लिया, बोले मरे। गुड्डू मुस्लिम मरा तो बवाल मचा, क्यों? बाकी लोग लल्लू नहीं, वो सब समझते। इसलिए ये बातें हम अपने तीनों राजनीतिक मित्रों से निवेदन करेंगे बहुत विनम्र भाव से कि कृपया इस मुहावरों से बचें कि कोई धर्म नहीं होता, कोई जात नहीं होती, ब्ला ब्ला ब्ला, इस कुछ नहीं, फर्जी बातें हैं। और फर्जी बात हम लोग छोड़ दें, प्रैक्टिकल उसमें आ जाए तो जनता का भला होगा। करना जो है उस पर टिको, धर्म की जय हो, अधर्म का नाश हो, प्राणियों में सद्भाव हो, ऐसा कथा के बाद अच्छा लगता है, शो में नहीं। मैं बहस को और क्रिस्प करूं। समाजवादी पार्टी ने आज कहा कि उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था पूरी तरह ध्वस्त हो गई। ठीक ठीक बात है, मैं उसके मेरिट डिमेरिट में नहीं जा रहा, वो सुनकर बताएंगे हुई कि नहीं हुई, उस पर वो कहेंगे। हम ये मानकर चलते हैं कि आप निकाय में आपका केंद्रीय मुद्दा ये रहेगा, ठीक।
आप इस पर इतना फोकस करें, इसका मतलब केंद्रीय मुद्दा रहेगा। भाजपा ने अपना मुद्दा साफ कर ही दिया, खुद योगी जी ने कह दिया कि हम तो कानून व्यवस्था के मुद्दा पर लड़ेंगे चुनाव। तो क्या हम लोग ये मान लें कि तेरह मई को जो परिणाम आएँगे वो ये भी बता देंगे कौन पार्षद बना, मेयर बना, उसके अलावा कानून व्यवस्था पर किसका पक्ष जनता को पसंद आया, ये भी तय हो जाएगा। वो किस फिराक में है उनसे पूछेंगे हम। आपसे सिर्फ ये निवेदन किया था बहुत विनम्र भाव से कि जनता का फैसला अपराध, गुंडई, रंगबाजी, भौकाल, माफिया, कानून व्यवस्था, इन सबके ऊपर जनादेश होगा कि नहीं, इतना जानना चाह रहे थे।
जी।
आपने सब बताया, इस पे नहीं बोले।
अमिताभ जी, मैं इसी पे आ रहा हूँ। जनता का फैसला,
नहीं, अब अब इतनी देर में आओगे महाराज तो कैसे चलेगा जी?
जनता का फैसला तब इस पे होता है जब टॉप टेन माफिया जो माननीय मुख्यमंत्री जी के स्वजाति हैं उनके खिलाफ भी इसी तरह कुछ आसमानी फैसला हो जाता है, इसी तरह कुछ आसमानी फैसला हो जाता है, तब जनता जानता कि हाँ उत्तर प्रदेश में लॉ एंड ऑर्डर बढ़िया है।
अच्छा ठीक ठीक, अब रुकना होगा। आ, मैं दीपक सोनकर के पास चलूंगा, लेकिन उससे पहले दो बातें अशोक यादव जी के लिए कह दूं। आ, ठीक, आज ठीक है, दो बात दो बातें कह के मैं अशोक सोन दीपक सोनकर के पास जाऊंगा, फिर सुधा जी के पास आऊंगा।
इसी तरह की आसमानी फैसले की उम्मीद जनता को है।
मीठा मीठा गप, कड़वा कड़वा थू, अपनी पार्टी के लोगों से कहिए कानून व्यवस्था के मुद्दे को पीछे करें, फिर बाकी मुद्दे आगे करो, और नहीं तो ये साहस रखो, दो बटन खोल कहो कि हाँ इसी पे चुनाव होगा और जनता दूध का दूध पानी पानी कर देगा। तब गोल मोल घुमाते हो कि नहीं ये ऐसा होगा जी वैसा। अरे बोलो ना कि हाँ हम इस पर चुनाव लड़ रहे हैं। जब आप कह रहे हो कि कानून व्यवस्था ध्वस्त उत्तर प्रदेश में, तो इसी पर चुनाव लड़ रहे हो ना, नहीं कहीं को रहे हो? इतना तो ख्याल रखो भाई। और एक बार बार बात आई कि पुलवामा, मैं उस पर ज्यादा झंझट में पड़ना नहीं चाहता था, लेकिन अब मेरे दोस्त हैं अशोक जी, उन्होंने एक सवाल उठाया है, उस पर एक छोटी सी टिप्पणी जरूर कर दूं। मेरे लिए वह उस व्यक्ति का कथन प्रामाणिक होता है। अशोक जी ध्यान से सुन लीजिएगा सब लोग, कई लोग मुझसे सोशल मीडिया पर भी पूछ रहे हैं कि अमिताभ जी आप इस पर नहीं बोल रहे, उस पर नहीं बोल रहे, तो बोल ही देता हूं। मेरे लिए केवल उस व्यक्ति का वचन और कथन प्रामाणिक होता है जो बिना किसी भय, मोह और लालच और स्वार्थ के तत्काल बोले। ठीक, जब आ कोई पद पर है उस वक्त घटना घट गई, उसने उस घटना का विरोध नहीं किया, इस्तीफा नहीं दिया, बाहर आके ये नहीं कहा ये ले अपनी लकुट कमरिया, बहुत ही नाच नचायो, हम नहीं रह सकते इसमें, हम पाप में भागीदार नहीं बनेंगे। जब तक जिसमें इतना साहस नहीं, उसको मेरा दूर से प्रणाम है, काहे को मेरी बुराई भलाई करवाओगे। लेकिन हाँ, चाहे गुलाम नबी हो चाहे सतपाल मलिक हो, मैं दोनों की बात को वजन नहीं देता। अशोक जी हमेशा के लिए समझ लीजिए ना, गुलाम नबी की, गुलाम नबी आजाद जब तक वहां मलाई खा रहे थे तब तक राहुल गांधी खराब नहीं दिखे उनको, और उधर से मलाई बंद हुई, बोले राहुल गांधी तो विदेश जाते हैं तो गड़बड़ लोगों से मिलते हैं। अरे तो आप बताते ना आप में साहस था तो।
आप क्या कर रहे थे? सतपाल मलिक, मैंने ऐसा कहा, मैंने, अरे भाई साहब उस वक्त आपने इस्तीफा क्यों नहीं दे दिया? इस्तीफा देके खड़ामा खड़ामा इधर आ जाते बागपत, यहाँ आने के बाद बाहर को इंटरव्यू देते, कहते मैं इस्तीफा दे आया। ये गोल गोल बातें नहीं करो भैया अशोक जी ना। आज आप सपा में हो तो akhilesh yadav जिंदाबाद, कल जब सपा से हटा दिए जाए तब आप निकल के अगर बोलोगे akhilesh yadav गलत है तो मैं आपको भी खारिज कर दूंगा। आज बोलिए अगर साहस है तो। ठीक है ना यादव जी, संतुष्ट? अब बार बार ये बात मेरे ख्याल से नहीं उठेगी, हमेशा के लिए क्लियर कर दी। बड़ी जान खाए थे लोग कि इस पे नहीं बोले, इस पे नहीं बोले। मैं गुलाम नबी आजाद का भी इंटरव्यू नहीं करने नहीं गया, सतपाल मलिक का भी नहीं करूंगा ना। एक से सुधा जी खुश होंगे, एक से भाजपा वाले खुश होंगे, क्या होने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं मुझे। लेकिन मैं ये सब गंदी राजनीति में नहीं उलझता। उस वक्त तो जलेबी खा रहे थे बैठ के, अब ज्ञान दे रहे हैं, ये सब कुछ नहीं। अ, पुलवामा के छह महीने बाद देश के एक बहुत बड़े अखबार को एक लंबा इंटरव्यू दिया था गवर्नर सतपाल मलिक ने, उसमें तो तारीफ कर रहे थे मोदी जी की, कर रहे थे ऐसा नेता नहीं पैदा हुआ, और कह रहे थे राहुल गांधी को कश्मीर की समझ नहीं, ये बोल रहे थे मलिक साहब, आज ज्ञान दे रहे हैं। ये फर्जी बातें नहीं, नो, कतई नहीं, मेरे साथ नहीं। हम उधर नहीं जाएंगे, सतपाल मलिक, गुलाम नबी आजाद, हालैंड पोलैंड कहीं नहीं। क्या स्थानीय निकाय अतीक इतने पर रहो। परसों yogiadityanath ने गोरखपुर में कहा कि कानून व्यवस्था और विकास पर चुनाव लड़ेंगे। विकास परमानेंट फ्रेज है, पक्ष विपक्ष सब इस्तेमाल करते हैं और अनंत काल से करना है, अनंत काल तक करेंगे, इसलिए उसको अगर अपन वैसे कर दें तो मूल बात निकल के आई कानून व्यवस्था। क्या yogiadityanath का कानून व्यवस्था को लेकर जो, अ, एक, अ, कोर्स ऑफ एक्शन होता है, जो उनका एक स्टाइल ऑफ फंक्शनिंग है, काम करने की शैली है, जिसके प्रशंसक भी हैं, जिसके आलोचक भी हैं, क्या उस पर मोहर लगेगी, उस पर जनादेश होगा ये स्थानीय निकाय का चुनाव? चूंकि बड़ी संख्या है वोटर्स की, लगभग चार करोड़ तीस लाख से ज्यादा। जो आरोप कानून व्यवस्था को लेकर विपक्ष लगा रहा है yogiadityanath पर, वो और जो एक्शन yogiadityanath की सरकार ले रही है, वो दोनों जनता के सामने आ गए और दोनों टॉक ऑफ द टाउन है। दोनों पर उत्तर प्रदेश की गली गली मोहल्ले मोहल्ले चर्चा हो रही और नेता भी उसी पर धमा चौकड़ी कर रहे हैं। तो ये मान लिया जाए कि जो पहला अवसर मिलेगा उत्तर प्रदेश के साढ़े चार करोड़, लगभग साढ़े चार करोड़ लोगों को अपना मन और अपना मत बताने का, उसमें ये मुद्दा सबसे बड़ा होगा। और जो भी नतीजा आएगा तेरह मई को, वो या तो इस तरफ़ मोहर लगा देगा या उस तरफ़ की नीतियों पर मोहर लगा देगा। अगर हम आपकी सारी बातों को सत्य मान लें और खुद को जनता माने तो बीजेपी को हारना चाहिए, ठीक?
जी।
और अगर बीजेपी हार गई तो हम आपकी बात सत्य मानेंगे, आपको बुलाएँगे, आपको कहेंगे कि आपको जनता की नब्ज पता है, इसलिए आपका अभिनंदन। एक सेकंड सुन लो धैर्य से। और अगर बीजेपी जीत गई तो हम आपको बुलाएँगे, आप कहें, हम कहेंगे आपकी बात गलत थी, जनता ने आपको खारिज कर दिया, रिजेक्ट कर दिया, आप जनता को नहीं समझ पाए। ये तो दुरुस्त बात है ना सुधा जी?
मैं बोलूँ अमिताभ जी?
हाँ छोटा सा उत्तर, बोलना नहीं, लंबा नहीं, बस छोटा सा उत्तर, फिर संजय राणा के पास चलूँगा।
विद ड्यू रिस्पेक्ट बिल्कुल हाँ बिल्कुल बिल्कुल नहीं, लंबा नहीं।
जी
ये जितनी मैंने आपको तथ्यात्मक जानकारी दी है, इसमें अगर आप एक भी झूठा साबित कर दें तो मैं मान जाऊँगी।
जी। नहीं, मेरा प्रश्न ये था ही नहीं, मेरा प्रश्न ये था ही नहीं, ये प्रश्न ही नहीं था
नहीं, बिल्कुल प्रश्न है। नहीं नहीं तो दिक्कत इसी, नहीं, दिक्कत इसी बात की है कि जो प्रश्न है वो तथ्य है, उसके बावजूद लोगों को बरगलाया जा रहा है।
ना।
तथ्य तो यही है ना अमिताभ जी, मुश्किल तो यही है।
ठीक ठीक, अगर कांग्रेस, ठीक है, अब रुकना होगा सुधा जी, अब रुकना होगा। संजय राणा के पास चलता हूं। मुझे उन राजनेताओं से, उन पार्टियों से सख्त ऐतराज होता है जो भारत की महान जनता को आ, ऐसा निरूपित करते हैं कि उसको कोई भी बरगला ले जाए। गजब बात करते, इसी जनता से नेता पैदा हो रहे हैं और नेताओं का दिमाग खराब हो जाता है। वो कहते हैं कि जनता को भरमा लिया। अरे भाई जनता रोटी नहीं खाती, इस जनता ने इंदिरा गांधी को चुनाव हरा दिया। कम समझदार है क्या जनता? इस जनता ने अटल बिहारी वाजपेयी को चुनाव हरा दिया था। नहीं, इसी जनता ने आजमगढ़ में समाजवादी पार्टी को हरा दिया, रामपुर में हरा दिया आजम खान के परिवार को। कैसे मैं मान लूं जनता को बरगला ले जाएगा कोई?
नहीं, नहीं, बिल्कुल बिल्कुल गलत बात है ये।
नहीं, ये नहीं। जनता के निर्णय को पूरे सम्मान के साथ स्वीकार करिए।
मेरी आवाज आ रही है क्या? ये आप लोग बैठा के इस तरह से नहीं कर सकते हैं।
जब आपके खिलाफ निर्णय आए तो ये मत कहिए कि दूसरे ने बरगला लिया। कोई भेड़ होती है क्या जनता की, कोई हाँक ले जाएगा माई के लाल?
मैं बैठी हूँ तो बैठूं कि ना बैठूं, इस तरह से बात को आप लोग बरगला के कर देते हैं, अच्छा नहीं लगता है फिर ये।
सुधा जी, ये गलत बात है, ये जनता को कोई बरगला नहीं सकता।
नहीं नहीं, मैंने मैंने जनता की बरगलाने की बात ही नहीं की अमिताभ जी।
नहीं, आपने कहा कि बरगला अगर
मैंने तथ्यात्मक रूप से मैं मैंने मैंने तथ्य प्रस्तुत किए। मैंने कहा अगर तथ्यों को झूठा साबित कर तो मैं मान जाऊँगी।
नहीं, आपने साथ में यह भी कहा कि जनता को बरगला लेते हैं ये।
नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं।
कोई माई का लाल इतना काबिल कैसे हो सकता है जो जनता को बरगला ले जाए? कोई साढ़े चार करोड़ लोगों को बरगला ले जाएगा? मैंने तो ऐसा अतिमानव कोई नहीं देखा। इस देश में सब तो चुनाव हार चुके।
अमिताभ जी
अब भाजपा इतनी काबिल थी तो जब दो सीट थी तब क्यों नहीं बरगला लेती थी? बरगलाने की कोई उम्र तो होती नहीं। आज कांग्रेस क्यों नहीं बरगला लेती है जो अपने जीवन के सबसे निचले स्तर पर है? 2012-14 से कोई चुनाव समाजवादी नहीं जीते, ये क्यों नहीं बरगला लेते हैं?
मायावती जी की पार्टी भगवान की बड़ी कृपा रही कि रसड़ा से जीत गई, नहीं तो विधानसभा से बाहर हो जाती। वो क्यों नहीं बरगला लिए? उन्हें बरगलाने का वो सीक्रेट कोड नहीं पता। ये जो पटना में नारा लगा आज, आपने भी सुना होगा, हमने सुना तो आपने भी सुना होगा भाई, सब लोग सजग रहते हो। क्या? शहीद आजम atiq ahmed जिंदाबाद, अमर रहे टाइप का, और योगी मोदी मुर्दाबाद। बोले क्यों? बोले क्यों उन्हीं ने तो मरवा दिया इसको, जो इतना साधु प्रकृति का देशभक्त और राष्ट्र सेवक था अतीक। इस नारे पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है पार्टी की? संजय राणा को बरगलाने पे आपने चूंकि मुझे बीच में लिया है, केवल संजय राणा से लड़ते तो मैंने पड़ता।
जी।
मैं एक बात कह दूं, मैं भी बड़ा विचित्र आदमी हूं।
जी।
मैं ना एक मिनट एक मिनट, मेरी स्मृति भगवान ने अच्छी दी है अशोक जी, एक मिनट भाई, स्मृति अच्छी थी और मुझे तस्वीर याद रहती है घटना की।
मैंने जोक में कहा सर, मैंने मैंने जोक में कहा सर। जी।
मैं ऐसे दस लोग बता दूं जो आपके 12 से 17 की सरकार में समाजवादी चिंतक हो गए थे, अब वो थे आपके आदमी, आपका झोला लेके चलते थे।
जी जी।
मैं नाम लूं, सबसे लड़ाई आप करा दोगे, लेकिन मैं बेकार बहुत ही विचित्र आदमी में नाम ले लूंगा। वो आपके यहां बैठते थे सब दिन भर घर के घर में, घर के बाहर, वो सब चिंतक हो गए, चिंतक के नाम से वो भी चल रहे थे। ये ऐसा मत बोलो, सबको आजादी है भाई अपनी बात कहने की, आप उसका काउंटर करो, किसी पर व्यक्तिगत आक्षेप नहीं करो।
नहीं नहीं ठीक है ठीक है।
मैं कोई पार्टी हो सबसे मित्र भाव आदर से बात करता हूं ना, इसीलिए हमारे विषयों पर मतभेद हो सकते हैं, लेकिन व्यक्ति का सम्मान रखो सब लोग आपस में।
काउंटर करने के लिए अमिताभ जी तथ्य होने चाहिए। तथ्य।
शो के बाद भी तो जीवन है, नहीं बहस के बाद भी जीवन है, चुनाव के बाद भी जीवन है, लोक जीवन है, मिलना मिलाना है, सब रहेगा। आ, सुधा जी से हमारी कितनी भी नोकझोंक हो जाए, लेकिन सौहार्द थोड़ी ना खत्म कर देंगे भाई। पार्टी अलग है, बहस अलग है। आ, यही बात आ, मुझे लगता है कि जिस भी मुद्दे के साथ हमको लगे कि ये मुद्दा प्राण तत्व है, ये बड़ा मुद्दा है, ये निर्णायक मुद्दा है, उस मुद्दे को लड़ाई तक तो लोग ले जाते हैं। लड़ाई के बाद जब परिणाम विपरीत आ जाता है तो फिर उस उसकी दूसरी व्याख्या कर देते हैं, फिर उस मुद्दे को छोड़ देते हैं, फिर वो कोई दूसरा कारण बता देंगे। मैं ये समझ सिर्फ इतना कह रहा हूं, ये बात सपा से, यही आपसे, बहन जी ने तो खैर कह दिया हम कहीं नहीं जाएंगे। तो अगर निर्णय आ गया कि निकाय विपक्ष ने जीते निकाय में, ठीक, तो मान लिया जाएगा विपक्ष का मुद्दा सही था, भाजपा का मुद्दा खारिज हो गया। और अगर इसके उल्टा परिणाम आया तो ये नहीं मान लेना चाहिए कि विपक्ष का मुद्दा खारिज हो गया और भाजपा का मुद्दा जीत गया। आप जीत गए, आपके मुंह में घी शक्कर, लेकिन अगर आप हार गए तब ये मानना होगा कि भाजपा की रीति नीति पर जनता ने मोहर लगाई और आपके आरोपों को खारिज किया। अशोक जी, नहीं तो समाजवादी पार्टी के नेताओं को थोड़ा मेहनत करनी चाहिए, घर से निकलना चाहिए, और अगर ये जहां जिस जिस घर में ये बरगलाने जाए उसके पीछे आप जाओ उनको सच बताने, लेकिन नतीजा तो मानना पड़ेगा कि ऐसे हाके रहोगे, हाके रहोगे, बोले बरगला लिया बरगला, और आप ऐसे हारते रहोगे, अंत में पार्टी खाली हो जाएगी। मेरी चिंता ये भी तो है, पार्टी ही खाली हो जाएगी तब, और आप बोलते रहना बरगला लिया बरगला लिया, पीछे कार्यकर्ता ही भाग, सब दूसरी पार्टी में चला जाएगा। कोई नई बात थोड़ी नहीं कर रहा हूं मित्र, ये तो सच्चाई है। चौदह से अब तक कितना वर्ष हो गए, चौबीस के चुनाव में दस साल हो जाएंगे, कुछ तो कहीं तो जीतना पड़ेगा ना, नहीं कार्यकर्ता कैसे रोकोगे? टीवी पे बोलने से कार्यकर्ता रुकेगा नहीं ना। ये बात तो मानो ना। जो बात मैं अशोक यादव जी से पूछ रहा हूं, सुधा जी से पूछ रहा हूं, वो लोग थोड़ा अभी उसमें हिला हवाली कर रहे हैं, आपसे भी वही पूछ रहा हूं। आपने एक नीति बनाई, मेरी समझ ये कहती अगर आप जीते तो माना जाएगा आपकी नीति जनता को पसंद आई। क्या कि भाई अतीक हो, मुख्तार हो, कोई हो, सबके लगाम डालो, सबके नकेल कसो, बिल्कुल व्यवस्था दुरुस्त रहनी चाहिए, ठीक। और अगर आप निकाय में हार गए तो हम मानेंगे समाजवादी वाले जो कह रहे थे वो ठीक है, राहुल गांधी जो कह रहे थे ठीक है, ये बात तो साफ सही है कि इसमें कोई गड़बड़ है। एक बुनियादी सवाल कि जब कोई भी राजनीतिक दल या नेता ये कहता है परिणाम आने के बाद, पहले नहीं, कि जनता को बरगला दिया, ठीक, आपको क्या लगता है कि ऐसा, ऐसी प्रतिक्रिया, ऐसी टिप्पणी जनता को भी नागवार गुजरती होगी? उसको भी लगता होगा कि हम हमको क्या समझे हो भाई? नहीं, रामगोपाल जी का भी वक्तव्य चल रहा था, इस पे देखा होगा आपने कि उत्तर प्रदेश में संविधान और कानून नाम की चीज नहीं बची, ये उनके शब्द हैं, मेरे नहीं, ठीक।
जी। जी।
अगर nikay chunav समाजवादी पार्टी जीत गई तो मैं मान लूंगा और वो जो कह रहे सही है, और हार गई तो हाँ, फिर तो हमको ये मानने की छूट होगी कि वो गलत बोल रहे थे। नहीं, उत्तर प्रदेश में कानून भी है, संविधान भी है।
अमिताभ
हाँ या ना, इस पे मतलब ताकि जनता लाभान्वित हो।
अमिताभ जी।
समाजवादी पार्टी इस भाव से आगे नहीं जाना चाहती, वो अभी भी मान रही है कि अतीक, अतीक का लड़का, उसका वो क्या नाम था, गुड्डू बम्बाज और अशरफ है, इन सबका जो हुआ कार्यक्रम, उस वो भाई और चारा दोनों की हत्या है, और ओवैसी कह रहे संविधान की हत्या है, ठीक। तो अब एक मेरी जैसे सामान्य बुद्धि के आदमी को समझ में ही आता है सोनकर जी कि ऐसा तो नहीं कि अतीक, अशरफ, गुड्डू बमबाज, इनका ही नाम भाईचारा, गंगा जमुना, संविधान और लोकतंत्र रख दिया गया, बताया जा रहा है कि इनकी हत्या हो गई। क्योंकि अगर ऐसी हत्या होती होती तो एक हजार उदाहरण हैं जब भारी भरकम पुलिस अभिरक्षा में हमले हुए और बम से हमले हुए, सिक्योरिटी फोर्सेस मारी गई, व्यक्ति तो मारे गया, उसके साथ के सुरक्षा वाले मारे गए।
लेकिन कभी ये नहीं कहा गया कि संविधान की हत्या, लोकतंत्र की हत्या, भाईचारे की हत्या, गंगा जमुना की हत्या, ये चारों बातें नहीं कही गई। तब भी नहीं कही जब राजीव गांधी बम से उड़ा दिए गए। नहीं, अतीक के लिए तो बारह पंद्रह सिपाही पुलिस वाले थे, हैं, अशरफ के लिए।
नहीं देखिए अमिताभ जी,
राजीव गांधी को तो बहुत बड़ी सिक्योरिटी हासिल थी। और ऐसे मैं सौ उदाहरण दे दूँगा बिना गूगल में जाए। तो क्या वो भारत की हत्या मान लेंगे, संविधान की हत्या मान लेंगे, कानून की हत्या मान लेंगे, ये लोकतंत्र की हत्या मान लेंगे? दीपक जी, क्या कानून व्यवस्था, क्या लोकतंत्र इतना सस्ता है?
देखिए,
भारत का लोकतंत्र, भारत का आ, संविधान क्या इतना कमजोर है कि पुलिस और किसी अपराधी की मुठभेड़ में के नतीजे से वो उसकी हत्या हो जाएगी?
माफिया दिलीप सिंह मुख्यमंत्री के साथ क्या टूटा है? कौन है वो मुख्यमंत्री जी से क्या उसका कनेक्शन है? क्या वो माफिया नहीं है?
तब तो मेरे ख्याल से अब तक एक लाख बार संविधान की हत्या हो गई होगी।
अमिताभ जी हमारे
नहीं, कम से कम एक लाख बार,
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल सही कहा आप।
और एक लाख बार लोकतंत्र मर गया होगा। संविधान किसी बच्चे की चंपक और नंदन की कहानी किताब थोड़ी ना है कि बच्चों ने फाड़ डाली मिलके ना। ये संविधान है जिसके चलते भारत में विधि का शासन है, जिसके चलते बड़े बड़े जिनको खुदा होने का भरम था उनको घुटनों के बल बैठाल के तिहाड़ में अंदर कर दिया इस देश ने। किस किस भ्रम में? अतीक मियां क्या कह रहे थे अभी फोन पर? इस घटना से पंद्रह दिन पहले, हम मरने वाले नहीं हैं, इंशाअल्लाह हिसाब होगा, हिसाब करेंगे। क्या हुआ? ये भारत है। कोई सोच सकता था गाजीपुर वालों को सजा हो सकती कभी? अशोक जी, कोई नहीं सोच सकता था। क्या हो गई ना सजा? उनतीस को अनाउंसमेंट है उसका, है ना? हो गई ना? कोई सोच सकता था आप सब अंसारी के खिलाफ पचास हजार का इनाम हो जाएगा? नहीं सोच सकते थे ना। हो गया ना। ये भारत के संविधान की ताकत है। कोई ऐसा थोड़ी ना कि कोई अखाड़े में कुश्ती होगी जो ज्यादा वजनदार पड़ेगा वो जीत जाएगा, ऐसा नहीं है मित्र। और इसी संविधान ने, इसी लोकतंत्र ने आपको चार बार उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठा ला यादव जी, नहीं? या उसके लिए कोई दूसरा फार्मूला लगा था? नहीं ना। मायावती, कल्याण सिंह, मुलायम सिंह यादव किस परिवेश से निकले थे और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री पद तक पहुँचे किस लिए, कैसे पहुँचे? इसी लोकतंत्र से, इसी संविधान से मित्र। अब आप कह दे तो असद को मार दिया, संविधान मर गया। अच्छा जी, फिर बोले गुड्डू बमबाज को मार दिया, बोले अब लोकतंत्र भी मर गया। कितनी गलीज बात है। अरे ऐसे मरते मराते रहेंगे, इनसे संविधान क्या लेना देना लोकतंत्र का?
ये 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 150 करोड़ लोगों की किस्मत है क्या? गुंडे बदमाश मवाली। बड़े बड़े नेता जो पाँच पाँच बार राज्यसभा में रहे, वो सब लोग क्या कह रहे? अब संविधान की हत्या हो गई, छी छी छी, कानून व्यवस्था की हत्या हो गई। अच्छा जी, जब कानून व्यवस्था की हत्या हो गई तो जोगिंदर और रामेश्वर जेल में क्यों हैं, जिनके से ऊपर सौ केस थे? ऐसा ना बताओ, ये कानून है, ये व्यवस्था है, जिसने आजम खान को भी बताया कि धर्म चक्र प्रवर्तनाय, इसी को कानून का शासन कहते हैं मित्र, कि सबको झुक के रहना होगा, कोई हो। नरसिंह राव, सुन लीजिए यादव जी, नरसिंह राव प्रधानमंत्री पद से हटने के तुरंत बाद दिल्ली के एक मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट के सामने कटघरे में खड़े हुए जाके, ये भारत का लोकतंत्र है, ये भारत के संविधान की ताकत है। इंदिरा गांधी जेल गई, आप उनसे बड़े नेता हो, उनसे बड़ा घराना है? नहीं ना, ना घराना बड़ा है ना उनसे बड़े नेता हो, वो जेल गई ना तिहाड़, इसी कानून इसी संविधान से। और इसी संविधान ने इंदिरा गांधी के चुनाव को अवैध घोषित कर दिया था, इसी कानून ने, जगमोहन लाल सिन्हा। और एक बात और कहूं, इतिहास बड़ा निर्मम होता है। उत्तर प्रदेश की एक घटना पर बड़ा बवाल मचा था। मेरी बात को दीपक जी आप भी ध्यान सुनना, अशोक जी आप भी। कहा गया कि पुलिस ने हत, जिसकी हत्या हुई उसके शव को, संजय राणा आप भी सुनिए गौर से, उसके शव को मध्य रात्रि में बिना परिवार को भरोसे में लिए उसका संस्कार कर दिया। ठीक, हंगामा हुआ। यादव जी सुनिए, ऐसी ढूंढ के लाया हूं, आनंद आ जाएगा सब जनता को। है, जब राजू पाल मारे गए थे सिटिंग एमएलए, इसी कसारी मसारी के इलाके से, इलाहाबाद पश्चिम, ठीक, दौड़ा के सड़क पर, फिर टेंपू में लेके भागे तो टेंपू को काल्विन अस्पताल के गेट पर रोक के 19 गोली और मारी ताकि वो मर गया। अशोक जी, आ, आपको सूचित करते हुए मुझे दुख है कि अशोक पाल की शव का अंतिम संस्कार पुलिस ने बिना किसी को भरोसे में लिए, परिवार परिवार किसी को बिना आए आने देने के अपने आप ही तेल डाल के फूंक दिया। क्या उस दिन लोकतंत्र भी हट्टा कट्टा रहा, संविधान भी मौज में रहा है? ऐसा था क्या? क्यों? वो तो जनप्रतिनिधि था, लोगों को अधिकार था अपने नेता को श्रद्धांजलि देने का, उसके अंतिम संस्कार में जाने का। क्यों किया था ना?
ऐसा मत करिए। लोकतंत्र और संविधान तब भी जीवित रहे। इंदिरा गांधी सर्वोच्च सुरक्षा में थी, उनकी हत्या हुई, क्या उसके बाद लोकतंत्र भारत में खत्म हो गया, संविधान खत्म हो गया? नहीं ना, उनके बाद भी चला। इसलिए ऐसा मत कहिए जिससे लगे कि नहीं ये अपराधियों का महिमा मंडन हो, चाहे सीधे और चाहे प्रकारांतर से। और ये साहस सब लोग रखिए, जिस मुद्दे को उठाइए उस मुद्दे पर जनता वोट दे तो कहिए कि देखो हमारी बात जनता ने मानी, और नहीं दे तो माफी मांगिए कि भाई हमारी बात गलत, जनता को गलत लगी, ठीक, हम जनता के मन को नहीं समझ पाए। अस में बस में अच्छा लगे बुरा लगे माननी जनता की पड़ेगी, क्योंकि इस देश से ना तो लोकतंत्र कहीं जा रहा और ना संविधान कहीं जा रहा। ऐसा नहीं हो सकता भारत में कि नहीं नहीं अब हमारी तबीयत मचल गई, अब हम खुद जाके सरकार बना लेंगे अपनी, ना, ऐसा नहीं हो सकता कि कोई अचानक से घर से उठे के गुड्डू बंदूक निकाल, राइफल ले, बोले कहां जा रहा है, बोले शपथ लेंगे, ऐसा तो नहीं हो सकता। बोले पप्पू को भी बुलाओ, मुन्ना को भी बुलाओ, गाड़ी गाड़ी निकालो, राइफल लो, है, बोले कहां चल रहा, बोले शपथ लेंगे आगे जाके। हाँ, ऐसा तो हो नहीं सकता ना। बड़े बड़े बाहुबली गए तो चुनाव के रास्ते भैया, नहीं नहीं, इतने बड़े बड़े अपराधी ये लोग डायरेक्ट शपथ नहीं ले लेते। atiq ahmed ये कसारी मसारी में शपथ ले लेते खड़े होके, नहीं कि मैं उत्तर प्रदेश के कैबिनेट मंत्री की शपथ लेता हूं, नहीं ले सकते ना। शपथ तो तभी होगी जब जनता जिता के भेजेगी। इसलिए ये लोग सब लोग निश्चिंत रहिए, भारत से लोकतंत्र कहीं नहीं जा रहा, संविधान कहीं नहीं जा रहा, उसके द्वारा तय किए रास्ते से ही सबको गुजरना होगा। अच्छा लगे तो, बुरा लगे तो, बहुत पैसे वाले हो तो भी, गरीब हो तो भी, बाहुबली हो तो भी, शरीफ हो तो भी, गुजरना उसी रास्ते से पड़ेगा जो संविधान ने तय किया, जो कानून ने तय किया, जो लोकतंत्र ने तय किया। धन्यवाद।